Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं रोशनी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं kasuri methi mathri का रेसिपी। बहुत स्वादिष्ट होता है ये और बनाना भी बहुत मुश्किल नहीं है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। kasuri methi mathri बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कप मैदा ले लिया है। दो कप यानी दो, लगभग 200 ग्राम मैदा। ऑयल हमने 30 एम एल लिया है। यहाँ मैंने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है, आप चाहे तो घी भी ले सकते हैं। क्योंकि ये kasuri methi mathri है तो हमें अच्छी क्वांटिटी में यहाँ कसूरी मेथी लेना है। तो मैंने यहाँ दो बड़े चम्मच कसूरी मेथी क्रश करके यहाँ पर ऐड कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबल स्पून नमक। नमक आपको बहुत ध्यान से ऐड करना है। इसमें अगर नमक ज़रा भी ज़्यादा पड़ता है तो उसका टेस्ट बहुत अजीब लगता है, बहुत ज़्यादा लगने लगता है नमक का टेस्ट। तो इसीलिए हमें बहुत ध्यान से ऐड करना है। तो मैंने यहाँ सिर्फ एक चम्मच नमक ऐड किया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मसल लेंगे। आपस में हमें लगभग दो से तीन मिनट के लिए इसे मसलते रहना है, तभी हमारा ये खास्ता बनेगा। अब मैंने यहाँ पर रेड चिली पाउडर एक टेबल स्पून ऐड किया है। इससे थोड़ा सा तीखा लगता है तो इसका टेस्ट थोड़ा चटपटा लगता है। मैंने पहले इसलिए नहीं ऐड किया क्योंकि हाथ में जलन सी होती है, अगर हम इसको मिलाएंगे और मिलाना बहुत ज़रूरी होता है, थोड़ा टाइम देना होता है। अब हम इसका डो तैयार कर, अब इसमें स्लोली स्लोली पानी ऐड करते रहना है। हमें इसका डो जो है वो हार्ड बनाना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है, क्योंकि जो मठरी होगी जिसे हम फ्राई करेंगे तो अंदर से ये कच्चा रह जाएगा, इसलिए हमें हार्ड डो रेडी करना है। तो आपको स्लोली स्लोली पानी ऐड करते आ, करते हुए इसका एक हार्ड डो तैयार करना है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब इसे लगभग पाँच से सात मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे एक बार फिर से मिला लेते हैं ताकि और ये नरम और सॉफ्ट हो जाए। तो ये मठरी बनाने के लिए डो बिल्कुल परफेक्ट है, तैयार है। इसी तरीके से आपको भी रेडी करना है। अब हम इसे बेलेंगे नहीं, इसके छोटे-छोटे बॉल्स निकाल लेंगे। तो बॉल्स का जो साइज़ है, जैसे पूड़ियाँ होती है, छोटी-छोटी पूड़ियाँ होती है, उस उतनी क्वांटिटी में हम इसके बॉल्स निकालेंगे। ये देखिए इस तरीके से छोटा-छोटा पोर्शन हम निकाल लेंगे। इस तरीके से हमें इसके सारे छोटे-छोटे बॉल्स बना लेने हैं, निकाल लेने हैं इसके पोर्शन। अब इनको इस तरीके से रोल करके हाथ से, दोनों पाम से आपको इसे चपटा कर लेना है। ये देखिए हमें बेलना नहीं है, इसे जस्ट चपटा करना है। तो बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा मोटा रखेंगे तो ये तेल में जाने के बाद जब हम फ्राई करेंगे तो अंदर ये कच्चा रह सकता है, इसलिए हमें इसे हल्का सा फ्लैट करना है, पतला करना है। तो इस तरीके से सारे जो है मठरी तैयार हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल ले लिया है एक पैन में। अब अच्छी तरह से हम गर्म कर लेंगे ऑयल को। उसके बाद आँच को मीडियम कर लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इन सबको एक एक करके हम इसमें डालेंगे, क्योंकि एक साथ हमें नहीं डालना है, एक साथ डालेंगे तो जो ऑयल है वो बाहर आ सकता है, गिर सकता है। तो हमें धीरे धीरे एक एक करके इसमें ऐड करना है और लो फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है। थोड़ी थोड़ी देर पर आप इसे टर्न करते रहें और लो फ्लेम पर कंटिन्यूसली फ्राई करते रहिए, क्योंकि अगर हम मीडियम फ्लेम पर या हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे तो अंदर से फिर से ये कच्चा रह जाएगा, तो हमें अंदर तक पकाना बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए इस स्टेज पर हम इसे निकाल लेंगे। ये गोल्डन कलर हो चुका है, कलर इसमें बहुत अच्छा अपीयर हुआ, जिस तरीके से मठरी का कलर होता है आप देख सकते हैं। जब ऐसा कलर इसमें अपीयर होने लगे इट मीन्स ये रेडी है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के मठरी भी इसी तरीके से ऐड करके हम लो फ्लेम पर इसे टर्न करते हुए इसे भी फ्राई करेंगे। तो ये मठरी बहुत ही टेस्टी होती है और देखा होगा आपने कितनी आसानी से और कितने कम इंग्रेडिएंट्स से ये बनकर रेडी हो गया है। इसे आप स्टोर कर सकते हैं, लगभग पंद्रह दिन के लिए आप स्टोर करके शाम के चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you so much. Thanks thanks.